हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Deep classes में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है भारतेंदु के भक्तिपरक काव्य की विशेषताएं। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। भारतीय संस्कृति विश्व की संस्कृतियों में अपना विशिष्ट स्थान रखती है। धर्म, दर्शन और अध्यात्म के क्षेत्र में तो भारत की तुलना विश्व का कोई अन्य देश नहीं कर सकता। भारत तथा भारतवासियों को अपनी संस्कृति तथा गौरवशाली परंपरा पर गर्व है। आधुनिक यूरोपीय विद्वान भी परंपरा को महत्व देते हैं और टी एस इलियट का मत है कि परंपरा से स्वयं को काटना आत्मघात जैसा होता है। भारतेंदु युग को हिंदी साहित्य का नवजागरण काल और स्वयं भारतेंदु हरिश्चंद्र को नवजागरण काल का अग्रदूत माना जाता है। भारतेंदु युग से पूर्व के युग को हिंदी साहित्य के इतिहास में रीतिकाल कहा गया है। इस काल में हिंदी कविता विलासिता के पंख में डूबी हुई थी। इस काल में अधिकांश हिंदी कवि राज्यश्रित दरबारी तथा श्रृंगार वृत्ति के रसिक कवि थे और उन्होंने रूढ़िबद्ध श्रृंगार रस एवं सामंत वर्ग को अनुरंजित करने वाला स्तुतिपरक चाटुकारिता से पंकित तथा उनकी काम वासना को उद्दीप्त करने वाला काव्य लिखा। इस काव्य को श्रृंगार रस की पिचकारियाँ छोड़ने वाला काव्य कहा गया। भारतेंदु यदि स्वयं को पूरी तरह इस श्रृंगार पद्धति से मुक्त नहीं कर पाए, फिर भी उन्होंने जिस काव्यधारा का सूत्रपात किया वह विषय, रूप, भाव, भाषा सभी स्तरों पर अभिनव है। इन कवियों ने कविता की पुरानी केंचुल उतार कर उसे नया रूप देने की चेष्टा की। दरबारी वातावरण से मुक्त करके उसे नई प्राणशक्ति प्रदान की। साहित्य को जनता के दुख, दर्द, इच्छाओं, आकांक्षाओं से जोड़ा है। जैसा कि हम जान चुके हैं कि कवि के लिए अपनी परंपरा और परिवेश, अपने पारिवारिक संस्कारों से एकदम कट जाना संभव नहीं है। भारतेंदु का परिवार वैष्णव संस्कारों वाला परिवार था। सगुण भक्ति, मूर्ति पूजा, देवी देवताओं में आस्था, विश्वास रखने वाला परिवार था। अतः स्वयं भारतेंदु वल्लभ संप्रदाय में दीक्षित राधा कृष्ण के अनन्य भक्त थे। अतः उनके भक्ति पदों में कहीं विनय भक्ति और कहीं सख्त भक्ति में भाव मिलते हैं। इनके अतिरिक्त सूरदास से प्रभावित होकर उन्होंने वात्सल्य भक्ति में भी कुछ पद लिखे हैं। मध्ययुगीन कृष्ण भक्ति काव्य की सरसता और तन्मयता से अनुप्राणित इनकी कविताओं का प्रमुख स्वर माधुर्य भाव की भक्ति ही है। इनकी भक्ति परक कविताओं में भक्त कवियों की तरह ईश्वर की वंदना है, उनका गुणगान है, अपने आराध्य राधा कृष्ण के रूप सौंदर्य का चित्रण है, उनके प्रेम का वर्णन है, उनके मिलन चित्रों का सरस अंकन है। अन्य कवियों के समान उन्होंने अन्य देवी देवताओं की स्तुति की है, गंगा स्नान की महिमा का वर्णन किया है। सगुणोपासक भक्त कवि होते हुए भी भारतेंदु अंधविश्वासी लकीर के फकीर नहीं थे। प्रत्येक बात को तर्क की कसौटी पर परखकर तथा जनहित को दृष्टि में रखकर ही वह किसी बात का समर्थन या विरोध करते थे। यही कारण है कि सगुण भक्ति और मूर्ति पूजा का अनेक देवताओं देवी देवताओं में आस्था रखते हुए भी अद्वैतवाद को स्वीकार नहीं किया। कवि और ब्रह्म को भिन्न भिन्न माना। अहम ब्रह्म सब मूरख भाखे, ज्ञान गुरूर बढ़ाए, जो तुम भ्रम चोटी चोट के ही लागी, रोई तजो क्यों प्राण। वह शंकराचार्य के अहम ब्रह्मोरिम तथा ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या को अस्वीकार मानते हैं। वह यथार्थवादी हैं, इस जगत और समाज को सुखमय बनाने के पक्षधर हैं। कल्पना लोक में ना उड़कर वास्तविकता को पहचान कर उसके अनुसार जीवन जीने की बात कहते हैं। वह सच्चे भक्त हैं, अतः कबीर के समान पाखंड का, धर्माडंबर का विरोध करते हैं। ईश्वर की सच्ची भक्ति के पक्षधर हैं। ऐसे भक्ति मार्ग पर चलने का परामर्श देते हैं जो सबके लिए सुलभ है। वल्लभ संप्रदाय में दीक्षित होने, वैष्णव परिवार के संस्कारों में डूबे राधा कृष्ण के अनन्य भक्त होते हुए भी भारतेंदु का दृष्टिकोण उदार था। वह संकीर्ण, संकुचित विचारधारा वाले कट्टरवादी न होकर सहृदय थे। आज जिसे धर्मनिरपेक्षवाद कहा जाता है, उसके बीज भारतेंदु के मन में ना पड़े थे। वह मानते थे कि मत मतांतरों पर झगड़ना मूर्खता है, सबको अन्य धर्मों का आदर सम्मान करना चाहिए। उन्होंने धर्मांध सांप्रदायिक द्वेष वाले धार्मिक मतभेदवादियों की तीव्रता तीव्र भर्त्सना की है। उनकी भक्ति में सभी धर्म मानव कल्याण की, नैतिक मूल्यों की, सदाचार की, ईश्वर भक्ति की, सहिष्णुता की सीख देते हैं। उन्होंने अपनी कविताओं में जैन, सिख, इस्लाम आदि धर्मों का महत्व स्वीकार किया है। वस्तुतः उनकी दृष्टि समाज की संपूर्ण उन्नति, समूचे देश की प्रगति और मानव मात्र के सुख पर केंद्रित थी। वह सर्वत्र ईश्वर की सत्ता मानते थे, संकीर्ण धर्मावलंबियों को मूर्ख बताते थे। उन्होंने कुरान का अनुवाद किया था और इस्लाम धर्मावलंबियों के प्रति सौहार्द प्रकट किया है। भारतेंदु की भक्ति की विशेषता यह है कि वह व्यक्ति के मोक्ष, स्वर्ग प्राप्ति पर बल नहीं देती। उनकी भक्ति समाजहित तथा स्वदेशानुराग से रूपांतरित है। भक्ति और देश प्रेम को एक ही समकोण पर प्रतिष्ठित करना उनकी मौलिकता है। वह केशव से अपनी भक्ति की प्रार्थना नहीं करते, देशवासियों के दुख दूर करने के लिए उनका आह्वान करते हैं। इस प्रकार भारतेंदु की भक्ति काव्य की विशेषता है कि उन्होंने केवल निज के उद्धार के लिए भगवान से प्रार्थना नहीं की, अपने से अधिक चिंता उन्हें अपने देश और देशवासियों की है। वह चाहते हैं कि भगवान अवतार लेकर तत्कालीन समाज में व्याप्त विसंगतियों को दूर करे, ब्रिटिश साम्राज्यवाद की अग्नि में पिस रहे देशवासियों का त्राण करे, उनका दुख मिटाए। भारतेंदु का भक्ति काव्य एक और परंपरागत वैष्णव विचारधारा से प्रभावित है तथा दूसरी ओर उनमें आधुनिकता के स्वर भी गूंज रहे हैं। एक और वह स्वयं को कृष्ण का सेवक और राधा रानी का गुलाम कहकर उनके प्रति अपनी श्रद्धा भक्ति, अनन्य प्रेम प्रकट करते हैं, तो दूसरी ओर करुणानिधि केशव को भारतवासियों के कष्ट दूर करने के लिए अवतार लेने का आह्वान देते हैं। उनका भक्ति काव्य मध्यकालीन भक्ति काव्य की परंपरा को ग्रहण करते हुए धर्मनिरपेक्षता और आधुनिक सिद्धांत और उदारतावादी दृष्टिकोण को अपनाने वाला मंगलमय काव्य है। फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक यहीं खत्म होता है, जिसमें हमने जाना भारतेंदु के भक्तिपरक काव्य की विशेषताओं को। हमारा आज का टॉपिक आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.